हालो एवरिवन, वेलकम टू NCC यूटूब चानेल अच्ता वीडियो जो आहे, तो वीडियो ट्रेडिंग, प्रोफिट अलोस अकाउंट आण बैलेंशीट यह संदर बाता है अपन जा काई बेसिक अकाउंट ची सीरी सुरू के लिली आहे, ते तिलहा शेवर्ट सा वीडियो F4, F5, F6, F8, F9 यहां मदे जा जा काई जर्नल इंट्रेस के लिले आहेत तर त्याचा वरून आज आपन बगुया की ट्रेडिंग अकाउंट, प्रोफिट अंड लोस अन्ड बैलेंशीट कसते रहता है यहां मदे मी एक राजेस्ट्रेडर्स नावाची कंपणी क्रियेट के लिले आहे, जी तुमी बगता है डेस्ट ओफ वर, राजेस्ट्रेडर्स आणि हैचा मदे काई ट्रांजाक्शन्स मी फिलब के लिले आहेत आणि त्या फिलब केलां तर अपलेला ट्रेडिंग अकॉंट प्रॉपिट अन लॉस आणि बैलेंस इट कसा शो होता आणि आपन ते कसा बगुशक तो हे बगुए आच्चा वीडियो मेरे पहिलेंद आपन बोगया कि ते डे बुख लई हुए नेवी प्रामाने डे बुख लई हुए अपन सिलेट करुए आणि तुभी बगता है कि हाँ सगला एंट्रा मी 1st April आए ति ते मी डेट चेंज केलेली नाई है अकॉंट्स अनली मदे करता होती इते इन्वेंटरी नाई ह इते GST किवा टैक्स सिस्टिम नाई है यहा वीडियो मदे कर आपन ही बेसिक लेवल चे सगय सीरीस के ले ले आहे आणि बेसिक लेवल मदे सुथा आपन ट्रेरिंग अकॉंट को सदिशतो प्रापिट अनलोस को सो होतो कि वह बैलेंशिट मेंदे का एंटर है ता एक सब्सक्राइब कर आपको आणि तुम्हीं बगता है कि गेटव आप टैली जा फॉर्माट वर्ती इते खाली बैलेंशिट एका है प्रॉपिट अनलोस एका है आणि प्रॉपिट अनलोस ले आपन सिलेट करें से आणि एंटर करें से एंटर के लिए अंतर तुम्हें एक्सपेंसेस आए डायरेट एक्सपेंसेस आए लंतर आपन जर क्रेडिट साइट लागेलो तो तुम्हें वर्ती बगता है कि इते सेल्स अकाउंट आए क्लोजिंग स्टॉक आए और प्रत्य कॉम्मर्शन स्टूटन नम आईती है कि हाज जो ट्रेडिंग अकाउंट आए आए रहां यू पार्ट आए वर्ता सगण जर्ची अपन मतला कि 15000 ही अपने टोटल जली है 4800 अकाउंट आए और आप लेला वाटते कि पर्चास अकाउंट नुस्ते आप लेला पन नकी कदी जले पर्चास अकाउंट कुछ्छा पार्टी नहीं केली लेला है है जर कि एप्रिल मदे डेबिट ला 5000 आहे आणि क्रेडिट ला 200 यहाचा आरता सा तो कि 5000 चा पर्चेस केल लाण 200 चा रीटर्न आहे पर्चेस रीटर्न आहे जैचे आपन डेबिट लाट करतो आणि यहाचा सुधा वीडियो आपन टाकलेला चा हे तो तुम्ही नक्की बगा डेबिट लाट आनि क्रेडिट लाट सा तर ही तुन आपलेल समझत कि अशा प्रकार आपन बगुशक्तो कि पर्चेस मदे पर्चेस सेकुंद किती जाला रिटर्न किती जाला आणि 4,800 जै तुम्ही यहाचार पुन्हागी दा क्लिक केला तो तुम्हाला पूर्ण दिस्त कि सुरेज स्टोर्स करणू आपन पर्चेस सा 5,000 सा केलेला हे पर्चेस आण डेबिट नोट प्रमाने 200 सा गुड्स तेला आपन रिट केली तर इस तुद्ध आपन ला हे पूर्ण शो हो शकता कि डायरेट एक्सपेसेस मते का आये तैसाटी परत मागे दाने ची गरज नाई है तुम्ही दोनी प्रकरे कर शकता सीलेट करून तुम्ही मागे दान शकता नाई ता अल्ड प्लस एपन ही के तुम्ही प्रेज कर श के चाहिए के सेल सेल अकांट है फ्युप्तिन थाउजन आए तैक एम धाने रिटर्न साहिए का बगाया चाहित अपला एंटर कर आवला ला गया और बगत आपन कि 1555 चे सेल होता अपला रिटर्न आफ्टो आए तो अपन तो तुम्ही बगाली यह अपलादा क्रेट नूर 555 ची और टोटल सेल अपने ला असा साले ला है ओके तो सेल अपने ला टोटल ली 15,000 चा दिस्तो है आणि मग यह जे वर्थो स्टेक्मेट आपन जर टाली केलो तो तुभी बगता है कि यहां साइड ला कि ते 15,000 ची टोटल है मैं जीपी कि ते आला आपना 8,100 जीपी आपन क करतो है कि 15,000 ची टोटल असते ही डेबिट साइड ची आणि ही क्रेडिट साइड ची 15,000 ची टोटल अपन राइट आट करतो है 15,000 में आपने जावे जाए सगे expenses के परचिस माइनस के ले तो आपना जीपी फिगर में ते 8,100 तो आपना जीपी धाले ला है आणि हाँ जीपी आपन हाँ thousand फिर में परचा स्टे चाल आए ते स्टेट में ले आपना काई करतो हैं ब्रॉट फरवड करतो तो ही ते शब्द कसल्था है जीपी ब्रॉट फरवड यापने जीपी धाँ आट कर लेल आ आपने खाली जीपी ईंडरेट इंकम्स आए त रशी ब्र चाथा सिग का अलेला है advertisement expenses, electricity charges, insurance, interest, salary यह जी total अलेला है 14,450 ओके आणि ही जी total आहे तो तु भी परत बगाल कि credit side पुन्धा मोटी आहे आणि ही general यह है मी arrow धेती तेसा 14,540 ही total मोटी जालेला है यह तु नहीं सके 14,450 माइनस के लिए कि 90 अपला है net profit ओके मजेजे आपन manually करतो तेस आपन tally मदे करतो वक्तती दीशने ची पद्धत थोड़ी शी भेग लिया है आता आपन काय करूया कि balance sheet लग हुआ escape करें से balance sheet करें ची एंटर करें से आणि ही ते पुन्ना अल्ड प्लस एपन की जर प्रेस के लिए तर त्यातले सगे तुम्हाला options दीशता था capital account मतला तो 50,000 से capital आण लेला है loans liability सत्या घेतलील नहीं है करना आपन accounts only मत्या हो सत्या inventory नहीं है current libraries में संडी creditors है 4,800 जर तुम्ही संडी creditors ला select के ला आणि enter के ला तो पुर्णा के ला एंटर करा कि तुम्हाला सूर स्टोर दिसल कि तयाला आपन तयाचा अकोट आपन goods purchase के लेला है तो आपना संडी creditors आ है profit आपन balance sheet मदे capital मदे धेमी add कर दस्तो ये आपन manual accounting मदे करतो आणि टाली मदे का आउत profit and loss देशो होत बाजुला विगळा दसा company final account करतो दसा profit and loss वेगा दिस्तो रिजर्वा वेगा दिस्तो तस अस टाली मदे आपने ला दिसल दस्तो आणि आपन नंतर asset side लेता है ये अपली asset side है इते fixed asset आ है आणि बगीत लात मशनर ये अपला कड़े आ है fixed asset नंतर current asset मदे है closing stock जो सद्ध्यापन करत नहीं है sundry debtors आ है cash and and आ है इतकी शिल्लक राए ले लिया है bank accounts मदे ये उड़ा balance अपला शिल्लक राए ले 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 है ये सर्गरकशा मदे तो current asset मदे तो आण टेंची टोटल आ है तो आपन इते लितो है 34,890 ये टोटल आपन कोशाजी लितो है कि ये यहाजा काई amounts है थे येंची आपन total करन लितो आता कदी-कदी fixed asset मदे का होता कि अजन दोन तीन asset तर अपले asset तत्या सुद्धा अपले लिते शो होता आता advance level चा लेक्चर मदे का होता कि अपन depreciation घेना रहा होता बिल्स रिशेबल आहे बिल्स पेबल आहे और बरे अश्या काई काई गोश्ट्य आपन करना रहा होता तर ट्रेडिंग प्रोफिट एंड लॉस अकाउंट आणी balance sheet अश्या प्रकर्या अपन टैली मदे तयार केले लाहें तुम्हाला जर ट्रेडिंग प्रोफिट एंड लॉस अकाउंट तयार करा असेल तर जा आपन F4, F5, H1 एंटरा मदे जा काई assignment गेतले लाहें तो यह सगया assignment तुम्ही एक कंपणी क्रियेट करा अणी एकावेला एकाज कंपणी मदे त्या सगया assignment कंप्लीट करा तुम्हारा सुद आशी balance sheet दिसेल आणी तुम्हें प्रैक्रिस होन दै वीडियो आवड तो सेल तर नकी लाइक करा शेयर करा सब्सक्राइब करा कमेंट्स करा थेंक्यू